अलो दोस्तों नमस्कार आज हम दिखाने वाले हैं हमारे गाउं के फुसर्ट के बारे में जो हमारे अभी लगए हुए यह राहिर जो बहुती अच्छा दीख रही है और उधर भी लगा हुआ है और उधर चारों तरफ लगे हुए हैं राहिर भी राहिर है यह देखे दोस्तों हमारा राहिर बारे जो हमारे गाउं के लोगों ने लगाये हैं हम लोग सभी मीलते लगाये हैं हमारे राहिर का फसल अच्छी तरह से है हमारे वीडियो में बने रहे इसी तरह और भी क्या-क्या फसल लगा है उसके बारे में हम लोग जानकारी देते हुए दूसरा जगा पहुत बड़ा खेत में खेत नहीं है बारी है जो राहर का बुवाय हुआ है जो हमारे सीर के उपर तक है बहुत गहना राहर है बहुत ज़्यादा कॉंटिटी में लगाए हुआ है राहर जो अच्छी फसल है या भी ग्रोथ की ओर में है अज साते साथ में घास पुआल भी है पार राहर भी है कि अच्छी में भी दिक्कत हो रही हुआ है कि बड़ा होने के करन राहर का फसल लगा हुआ है अभी चारो तरब लगे हुआ है कि अच्छी तरह असफसल राहर का है जो दिखने में अच्छी तरह अच्छी तरह असफसल राहर का है हमें लग रहा है आप लोग कि तरह लगा हुए कि नहीं है कमेंट करके जरू बताएंगे हमारे और छेतर हमारे छेतर में तो बहुत ज्यादा राहर लगा हुआ है जो राहर दार बहुत मसूर है यह देखे दोस्तो हमारे बीच में जो यह फसल लगा हुआ है सुर्गुजे की है जो आप लोग किस नाम से जाने जाते हैं जो हमें कमेंट करके बताएंगे यह हमारे लोग छेतर में सुर्गुजा बोलते हैं जो बहुत बड़ा छेतर में लगा हुआ है इतना इतना छेतर में देख पा रहे हैं सुर्गुजा बहुत ही अच्छा फसल है जो काले बीच होते हैं थुड़ा लंबे टीप का होते हैं अभी बढ़ रहा है अभी बढ़ रहा है हमारे और लाल मीटी और दोमट मीटी और स्भी तरह के मीटी पाए जाते हैं जो उपजाओ के लिए अच्छा है ये फिर से राहर का बारी आ गया है और ये है बजरा जो बजरा के नाम से जाना जाता है ये पोधा को जो यहाँ पर लगी हुए है और राहर के बीच में लगा हुआ है अच्छा हर्याली दीख रही है ये है दोस्तो बजरा का पीड़ पीड़ नहीं पोधा है जो कुछी दिन के बाद ये फुलने वाला है फल लाए गया अच्छा है बहुत जाद नहां पर बजरा का खेती हो रही है इस इस तरह हमारे वीडियो में बने रहे हैं और हमारे वीडियो को लाइक आज सब्सक्राइब करते रहे हैं और भी पसल के बारे में जनकारे देए जाए पाद नहां पसल करते है लाए वीडियो